नमस्कार दोस्तों, मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो आरसी के ऊपर है, rac ticket के ऊपर है। अगर आपके पास rac ticket है तो क्या उस पर यात्रा कर सकते हैं और अपनी rac ticket का स्टेटस या वेटिंग टिकट का स्टेटस चेक कैसे करेंगे आप कि आपका टिकट कंफर्म हुआ है कि या वेटिंग में है या आरसी में है या कंफर्म होगा या नहीं होगा। तो इस वीडियो में मैं चार पांच सवाल का जो जवाब है मैं आपको दूंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले rac ticket. दोस्तों, rac ticket होता क्या है? rac ticket ka matlab hai एक सीट पे दो आदमी यात्रा करेंगे। और आपने देखा होगा train में जब यात्रा कर रहे होंगे तो जो खिड़की के पास जो आमने सामने सीट होता है दो, वो उसी को आरसी बोलते हैं। अगर किसी का कंफर्म टिकट नहीं होता है और rac ticket हो जाता है तो वही जो खिड़की के पास जो सीट होता है उसमें एक सीट आपका होगा और दूसरा सीट दूसरा का। और वही दो सीट को क्या वो train वाले ने बना रखे हैं कि अगर ये जो आपको विंडो सीट मिल गया है और आपका आरसी नहीं है, पूरा कंफर्म हो गया तो पूरा सीट आपके हो जाएगा। तो दोस्तों, ये rac ticket होता है। अब सवाल ये है कि क्या rac ticket पे मैं यात्रा कर सकता हूँ? देखिए दोस्तों, लॉकडाउन में आरसी वेटिंग जितना टिकट था, पहले तो लोग वेटिंग में भी यात्रा कर लेते थे, पर आरसी वेटिंग टिकट सब बंद कर दिया था। लेकिन अभी जो है rac ticket उसने क्या कर दिया, फिर से अलाउ कर दिया है। देखिए, अगर आपके पास rac ticket है और आपने ऑनलाइन टिकट बुक किया है या काउंटर से बुक करवाया है तो आप उस पर यात्रा कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि मेरा rac ticket है और मेरा सीट नंबर और बोगी नंबर नहीं दिखा रहा है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, train चालू होने से पहले चार घंटे या पाँच घंटे पहले या आठ घंटे पहले वो क्या होता है, train का लिस्ट बनता है। जब train का चार्ट जो लिस्ट बोलते हैं उसको वो बन के तैयार हो जाता है, तब आपके मोबाइल पर क्या होता है, मैसेज आता है और उसमें बोगी नंबर और सीट नंबर उसमें लिखा हुआ रहता है। और अगर आपका वेटिंग में टिकट है तो आप उस पर यात्रा नहीं कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि अगर मेरा rac ticket है और सीट नंबर नहीं दिखा रहा है और मेरे पास मोबाइल के मैसेज भी नहीं आया है, मोबाइल पर मैसेज भी नहीं आ रहा है, तो मैं अपने टिकट को चेक कैसे करूँगा? तो देखिए दोस्तों, मैं आपको एक ऐप बता रहा हूँ, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर दस अंक का जो आपका टिकट पे पीएनआर नंबर लिखा होगा, जो मेरे कोने पे ये पीएनआर नंबर लिख रहा है, इसको क्या करना है, आपको याद कर लेना है या लिख कर इसको क्या करना है, बैक करना है। बैक करने के बाद देखिए दोस्तों, ये ऐप का नाम है आई एक्स आई गो जी ओ और train, उसके बाद और इसको क्या कर लेना है, प्ले स्टोर में। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें प्ले स्टोर में जाता हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर लिखना है आई एक्स आई जी ओ, और उसके बाद क्या कर देना है, सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद दोस्तों देखिए पहले ऑप्शन पे आ गया है, यहाँ मेरा ओपन लिख रहा है, आपका ओपन नहीं लिखेगा। यहाँ पर डाउनलोड करने के या इंस्टॉल करने के बारे में लिखेगा। तो आप क्या कर लीजिए, इसको इंस्टॉल कर लीजिए। और उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर ओपन लिख देगा तो ओपन पर ओके कीजिए, ओपन ओके होगा। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर पी एन आर स्टेटस लिख रहा है, इसमें क्या कर देना है आपको ओके करने के बाद इसमें जाना है। उसके बाद अपने पी एन आर नंबर को यहाँ पर लिखना है और लिखने के बाद सर्च कर देना है। जब आप लिखने के बाद सर्च कर देंगे तो देखिए दोस्तों, ये मैं पहले से लिख रखा हूँ और इस पर जब ओके करता हूँ तो ये तीर जो है थोड़ा हल्का घूमेगा और तो आपको वेटिंग करना है। और उसके बाद ये दिखा देगा कि मेरा सीट नंबर कितना है और ई आर सी है या वेटिंग है या टिकट कंफर्म हो गया है, सब यहाँ पर लिखा गया। देखिए दोस्तों मेरा कैंसिल लिखा हुआ है क्योंकि मैंने ये टिकट कैंसिल कर दिया था। और देखिए दोस्तों जब भी भी आप टिकट बुक करें तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो चांसेस लिख के आता है, मेरा उस समय तैंतीस आ रहा था, तो आपका चांसेस कम से कम छियासी लिखना आना चाहिए। देखिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, मान लीजिए इसमें गया और मेरे को यहाँ पर इसमें train सर्च कर दिया बक्सर से दिल्ली तक, और इसको सर्च करने के बाद मैं आपको नीचे आ गए, यहाँ पर train का नाम सब आ गया और मुझे टिकट बुक करना है। और तो देखिए ये मैं यहाँ पर दानापुर आनंद विहार स्पेशल train पे ओके करता हूँ और देखिए दोस्तों यहाँ पर टिकट सारे दिखा रहा है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो टिकट दिखा रहा है, मान लीजिए आज इक्कीस से और मुझे आज ही जाना है, तो देखिए इस पर क्या कर रहा है, यहाँ पर वो नहीं दिखा रहा है चांसेस कितना है, तो हम दूसरे पर ओके करते हैं, नहीं इसमें भी नहीं दिखा रहा। तो यहाँ पर देखिए पहला नंबर क्या होना चाहिए, आपका टिकट जो बुक कर रहे हैं तो यहाँ पर Gnwl लिखना चाहिए। तो इसमें आप जब टिकट बुक करेंगे तो आपका टिकट जल्दी से जल्दी कंफर्म हो जाता है, इसमें ज़्यादा चांस होता है कि आपका टिकट कंफर्म हो जाए। और उसी दूसरे पे अगर हम ओके करते हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिख रहा है, ये बाईस तारीख को rlwl, और उसके बाद ये जो भी train का जो भी है, तो अगर हम इस पर टिकट बुक करते हैं तो देखिए ये जो चांस दिखा रहा है उनसठ परसेंट दिखा रहा है, तो ये दोस्तों टिकट कंफर्म नहीं होगा। आपका जब भी, भी टिकट बुक करें तो आपका सत्तर से ज़्यादा कंफर्म होने का चांस दिखाना चाहिए, तभी टिकट आपका क्या हो जाएगा, कंफर्म होगा। और दूसरी बात ये याद रखें कि यहाँ पर आर एल जो लिख रहा है और डब्ल्यू एल, तो यहाँ पर Gnwl लिखना चाहिए। अगर ये नहीं लिख रहा है तो भी आपका टिकट कंफर्म नहीं हो सकता। तो मुझे आशा है ये आपको बातें मालूम हो गए होंगे। और देखिए यहाँ पर देखिए क्या लिख रहा है, Gnwl, और train कितने तारीख क्या है, train है ये सत्ताईस तारीख को, और उसके बाद आरसी लिख रहा है, तो जहाँ आरसी लिख रहा है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपका आरसी में टिकट मिल जाएगा। तो आप इस पर आँख मूंद के आप टिकट को क्या कर दीजिए, बुक कर दीजिए और आपका टिकट क्या हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, मैं फिर से बोल रहा हूँ, जब भी आप टिकट बुक करें तो Gnwl लिखना चाहिए। बाकी आर आर एल लिख रहा है या आर ए क्यू लिख रहा है या आर ए क्यू एल लिख रहा है, कोई भी लिख रहा है, आप उस पर टिकट बुक मत कीजिए, सिर्फ Gnwl लिखना चाहिए। और यहाँ पर जो चांसेस नीचे दिखाएगा कंफर्म होने की जो चांसेस होता है, चांस यहाँ पर कम से कम सत्तर होना चाहिए। अगर पचास से नीचे है, साठ से नीचे है तो आपका टिकट कंफर्म नहीं हो सकता। तो दोस्तों मुझे आशा ये वीडियो आपको अच्छे लगे होंगे।